कि गुद्बार्निंग मेरे प्यारे बच्चों द्यान देजे आप लोग के कछा दस्वी के परिशाफर के लिए बहुत-बहुत सुपकाम नाएं अब लोग अच्छा दस्वी में तो पास्व करके अब इग्राहमी में तो अच्छा दस्वी में जो रसायन विए था नवी और दस्वी में बढ़ियां से पढ़ें होंगे ठीक है अच्छे तो कोई बात नहीं है अच्छे न अब इग्राहमी में रसायन विएन का जो अस्तर होता है लेवल जो होता है बहुत ब्राड हो जाता है और आप लुग थोड़े सी से लेवस पढ़कर करके आये हैं छोड़ी छोड़ी चीज़े नहीं बच्चे लेते हैं तो अब आने पर रसायन विएन की दो-दो किताब हो जाती है मूटी-मूटी ब्राड हो जाता है और यही कंसेप्ट ही आप लोग की जीवन में ट्राइब है कि आप बना चाहते हैं डाक्टर बना चाहते हैं इंजिनियर बना चाहते हैं यहीं एक रही की भी साइंस की पढ़ाई आपका केरियर का निर्मार करते हैं अब बता देए इसलिए हम बता रहें आप लोग की ग्रहमी के प्रहाई सीधे आप लोग आएंगे तो अब इस तरह से जए की सधाना तरीके से ब्रटने पर कुछ नहीं होगा ट्रीक से पढ़ना पड़ता है ठीक ना और जो ट्रीक से नहीं पढ़ेगा यह बहुत कंप्लिके क्यान में कुछ की कंप्लिकेशन नहीं है और यह आप नहीं पढ़ते हैं इधर करेंगे ठीक ना तो यह बहुत ही कठीन हो जाएगा ठीक बस हम जैसे बता रहे हैं उस तरह से आप लोग क्रम से चलिए रम रसाइन आप लोग हाथ में और क्या डाक्टर क्या इंजिनिकी नहीं पढ़े होंगे तो यदि आप लोग को माइन नहीं करेंगे तो आप लोग का दिमूर नहीं लगता हो तो एक बार जो है की मेरे कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नवी तथा दस्वी करसा हम एकदम बेसिक लेवल से दिये हैं उसको आप लोग देख लिए इसमें भी जैसे जैसे आएगा हम बताएंगे फिर भी कि आगे बढ़ना है तो पीछे की जो हमारा लेवल हो मजबूत होना चाहिए तो इस चीकर में हम आज आप लोगों बताएंगे मूल कि देखिए आप लोग सामने आ रहा है मूल कि यह बहुत यहीं चीज है बट्ट यह आप लोग ट्रीक से नहीं पढ़ेंगे तो बहुत हाड़ी मूल क्या है कि जैसा कि मेरे फ्यारे बच्चों ध्यान दीजिए जैसा कि हम लोग हम कहेंगे आप से कि एक दर्जन तो एक दर्जन कहेंगे तो तुरंत आप लोग माहिन में आ जाएगा बारफ पीस अजया बताने पड़ेगा है यह दिकाते हैं हम अब लोग को एक मितल तो हंड़िड क लेजी महीन में वाता है उसी तरह से किसी भी पदार्त की मात्रा को वह पदार्त कि वालू में दिया हो आयतन में हो भार में हो या उसके आयन मालिकूल और उप्रमारों के नंबर दिया हो तो उसको जो है कि हम मापते कैसे हैं भाई तो यहीं मूल है मूल के द्वारा हम करते हैं तो किसी भी पदार्त की उतना नंबर लिजिए उतना नंबर लिजिए उतना आयतन लिजिए और उसका मालुकूलर वेट लिजिए जिसमें कि एक मूल समाहित हो कहने का मतलब यह है कि किसी पदार्त की वह मात्रा उतनी मात्रा लिजिए जिसमें की उसका दार्त की कितने 6.022 इंटू 10 पपावर 23 कौण कौण में क्या भवेई तू आयन परमाडू आडू कि किसी भी पदार्त की किसी पदार्त की वह मात्रा जिसमें उस पदार्त की कि कि इतनी कौन अब कौने जब कहा जाता है तो आयन परमाड या और कि 0 की कि आता है उस मात्रा को प्यूब कहते हैं वेन मूल कहते हैं क्या कहें नबός अब परिवास आगे आपके पास कि वन मुल किया है वे तो किसी थी पदार्थ की वह मात्रा निगी जिसमीं उस्यांतार्थ के इतने काणा आप गार्टिंड नमबरके विलाबर इतने कोण मतलब की इतने आयं इतने परमाण जिस्ट≤ उपस्थित रहता है पदार्थ की उस मात्रा को एक मूल कहते हैं यह तो संख्या रहेगा तो बताएंगे कि इतनी संख्या को क्या कहेंगे एक मूल कहेंगे तो इसमी एक मूल में सोडियम के इतने आयन परमाड अमालीजे के स्टूर हो गया तो एक मूल में जल के इतने क्या हो जाएंगे अड़ होंगे तो किसी पतार्थ की वह मात्रा जिसमें की इतने कौन हो कि उस संख्या को इतने खुणवले संख्या को हम क्या बोलेंगे एक मूल कहेंगे ठीक ना और यदि इसी संख्या को हम कि मैंना कि वन मूल को इतनी संख्या मत्मों हम इतनी संख्या को यदि भार में व्यक्त करते हैं भार में हिट सा मुझे कि वि इतनी संख्या का भार कितना होगा या इतनी संख्या का कि आयतन कितना होगा कि आय है तो एतनी संख्या का अम लेखो जायेगा अब इतनी संख्या का घुटना होगा तो अडु भार के बराबर है जैसे इतनी अडु एच टू दिखा रहे है तो के-ची-ची-टू- का भार कितना वह जाएगा आठार ग्राम कि यह इतने यह यह है एक ग्राम एक भार है सब्सक्रक्राइब तब आप से क्या सान किया जायाएगा कि 5-5 ओर के ऐढूं सुनिये यह कुछ देगा कि एक मुल जल के हणूं का फार 18 ग्राम है मतलब की इतनी हाएं मतलब कितने और इतने हैं तो एक ओर जल का भार क्यात कि आप दूदatif अब एक मूल को जलका आयतन कितना होगा बतलब कि एक मूल में तो कितना इतनी और जलका कितने आड़ 16 जलका भार कितना अठारह ग्राम इतनी और जलका आयतन कितना तो कि एस टी पी या एन टी पी पर कितना हो जाएगा 22.4 लीटर या बाइस अजार चार सो मिली लीटर है अब है एस टी पी आ गया तो एस टी पी है हम लिखते हैं कि सा ता दा एस टी पी समानी ताप दाब इस टी पी क्या है समानी ताप दाब डिस्टर्ब नहीं हुने है समानी तब कितना होता है तो जीरो डिग्री सेल्सियस और 273 माइन बैठा लीजिए चुकि लोर क्लास आप हो गया है तो समानी ताप हमेशा यह रहता है कि ठीक है ना कि समान्य कि ताप यह ताप है और समानी दाब तो एक कि वाई मंडल यह सेवें शिक्स्टी में में समानी दाब है तो किसी भी पदार्थ के एक मूल मिन्स इतनी कॉर्ण का आयतन कितना 22.4 लिटर इस पॉइंट को समझ यह जो बता रहे हैं यह आ गया तो समझेगा कि यह लेशन बहुत ही यह जो जाएगा तो में बात उप गवर किजिए को रहा है कि एक मूल मतलब की इतने क्या आयन प्रमार्ण का आयतन इस टीपी पर हमेशा कितना होता है 22.4 लिटर है 22.4 लिटर होता है यह 2400 अमेल तो यह मूल आपको तीन चीज में रिलेशन बता रहा है एक मूल में यदि संख्या बताना होगा तो कितने इतना होगा यदि हमें भार बताना होगा एक मूल किसी भी पदार्थ का तो उसका और आड़ करके हम निकाल देंगे और एक मूल का आयतन बताना होगा तो एस्टीपी पर यह नार्मल कि ताप दाग वही होता है यह है तो बाहिस दस्वन चाल लिट्रस अब देखिए मेरी प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए तो माइंड में आप यह खाका बठा लिए इसको फोटो खीच लिए एक मूल में नंबर आफ पार्टिकल एक मूल में नंबर आफ पार्टिकल कणो की संख्या एकदम बैठाली जीतना एक मूल का भार कोई भी पदार्थ हो जल हो ठीक ना हाइड्रोजन गैस हो उसकी एक मूल का भार उसके जोड़ करके प्रमाड के जो भार है ना जोड़ देंगे वाएगा वही अन्वार्ण और एक मूल का आयतन 22.4 यह माइन में तीन बठाली जीए इधर कण की संख्या इधर भार और इधर आयतन माइन में इसे खाके बठाले जीए अब देखिए इसके बाद यहीं पर आप कल्कुलेशन हो जाएगा कि यहीं पर आपका गढ़ना होगी बस यहीं पर समा जाएंगे तो गढ़ना आ गया मूल कंसेप्ट आ गया अब क्वेश्चन करते कैसे हैं अब आपको कोई नंबर दे देगा ति और मूल पूछ दिया तो पहले आप आएंगे यहां पर दिखेंगे कुछ भी नंबर हो मालीजे की जल के प्रमार के इतने आयन हैं तो कितने मूल होंगे क्वेश्चन तो आपको क्वेश्चन को छोड़ देंगे अब देखेंगे यहां पाएंगे की इतने किन नंबर में एक मॉल में कितने नंबर होते हैं तो आम लिखेंगे आप TV की एथने नंबर में एक मुल इसलिए दिया हुआ जो नंबर है गा उसने कमा लेंगे और अख्यां को कि आतन देरिया और मोल पूछता है आप यहां पर माल लेज नो लिटर देरेज्टी दीए दोल लिटर मोनिया में कितने मोल नहीं लिखेंगे जानते हैं कि 22.4 लिटर लिटर अमोनिया में एक मोल है चुकि आयकिक नियम पड़े हैं चुकि 22 दसमरों चार लिटर अमोनियम कितने मोल इसलिए जो दिया हुआ अपना इतने नमबर में एक मोल इसलिए दिये हुए लिए इतना मोल इसलिए जो इसलिए जो इसलिए कभी कभी भार देता है अब भार दे दिया और पुछे कितने मोल तो भार दिया रहता है तो डिरेक्ट अमिल्काल सकते हैं मोल एन एक वार बट्टे है और भार को या इसको नहीं करते हैं तो आते हैं लिखेंगे कि पथार्थ का भार दिया है ना उसका पहले हम और निकालेंगे इस जल ही कर दे दिया कि 6 ग्राम जल में कितने मोड द्यान सुनिये हे जल में कित्ने मौ फूर लिखेंगे कि ऑठारगरामे एक मौ चुकि इसलिये में चौम अब ट्रोमशेंज तो पहले इसन नंबर कौ locking बनाएंगे नीवाइट पुछे पुछेगा तो इस बार को लिखेंगे आप लेक मोल तब इसमें हाँ अब देखिए अब इंटर चेंज क्या होता है कि कुछ है नहीं देखिए इसी स्केल पर चलता है इसलिए गौर से सुनिए इसको मेरे वीडियो इस वीडियो को बार बर देखिए आप नंबर दिया रहे गा और भार पुछेगा मोल नहीं पुछेगा इसमें से इसको लेप्स वकर देखिए लेक्त पुछेगा अब दे दिया कि इतने नंबर जल के अउड़ है तो भार कितना होगा भय तो यह तो दिया रहे हैं सीथे निकालेंगे होता है तो सब्सक्राइब निकाल लेंगे इसी से लिखेंगे कि नहीं नहीं नंबर दे दिया भार पुछ रहा है तो इतनी नमबर का भार कितना जो भी हो अब जल रहेंगा तो अठाट सब्सक्रामप्र निकाल लेगा ठीक है तो इतने नमबर में कितना बबिपार जो दिया है और भरुब इसलिए ज़ो नमबर दिया रहेगा मालें यह कि कि दे चाघर पर्माडू का भार का सार्माडू निकाली इसा不錯 कि नमब कि भार पूछेज़ा करता है कि दिया रहता है और आयतन पूछ देता है के ठीक नंबर दिया रहे हैं कि क्यों पूछ yapना मॊल्ट पूछ दोस जल यॉआ का आयतन पूछ दिया कि दोस जल को आपन बताइए जल कि दोस नाढ़ू का अधन पर लिखेंगे तो नमबर दिया रहेगा तो भी हार निकल जाएगा नंबर दिया रहेगा तो निकाल लेकिन आइंग यहीं पर पहले इतने नंबर में इतना अधाल इसलिए वह इतन इदिये हुए उतन के अपक्भी कभी भाए दियता है और आप नंबर फुचता है फले फ से बंकट इतने और तो लिखेंगे कि टारह ग्राम में या है इतने लिए इसलिए दिया है तो नम्मर पुछ सकता है भार दिया रहेगा तो आफ्टन पूछ gör है तो पुर जिए तक है कितने भार में इतना इतन एक कभी कभी आैतन दे दियता पुछेगा यत्वान भर पुछेगा नहीं तो कोम्डेब की संख्या नहीं तुम मूल पूछेगा तो इसी स्केल पर आपको पुछेगा ठिक रहां और इसी स्केल को आप लोग त्यार कर लेंगे मढ़ियां से ठीक रहां तो एजली जो है की कल्कुलेशन होगा ठीक पहले बताएंगे अगले वीडियो में ठीक ना अब एक बार जो है कि नहीं आपको करिका जा सकता है क्योंकि पहले यह जो रिलेशन बताएं इस बार बार आपको समझे बढ़िया से और कुछ फर्मूलिय को देंगे आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में और उसको जहें कि अपनों मिश मत कीजिए इसके लिए चानल को सब्सक्राइब कर लिए ठीक ना सुर्वात की चीज़ें अभी मिश करेंगे तो आगया नहीं समय में कंफ्यूजन होगी क्योंकि फिजिक्स अलाग क्यमेस्ट्री अलाग मैस अलाग हो कि तब तक के लिए धन्यबाद और इसको दो तीन बार ध्यान से पढ़िए फिर मिलते हैं हुआ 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 हुआ